जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN। सरकार ने किसानों के लिए एक बहुत बड़ा कदम उठाते हुए एक नया नियम लागू किया है, जिसका नाम है मेरी गिरदावरी मेरा अधिकार। प्रत्येक वर्ष किसान अपने खेत में जो भी फसल उगाता है, उस फसल की किसी भी प्रकार की हानि हो, प्राकृतिक आपदा के कारण होती है, तो शासन द्वारा मुआवजा, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फसल को बेचना हो, भावांतर योजना का लाभ लेना हो, किसान क्रेडिट कार्ड बनवाना हो, किसान ऋण लेना हो, कृषक बीमा योजना में आदि बहुत सारी जगह के लिए गिरदावरी के माध्यम से किसान को लाभ प्रदान किए जाते हैं। शासन के पास आपके खेत में कौन सी फसल बोई गई है वह जानकारी गिरदावरी के माध्यम से ही पहुँचती है। अभी तक पटवारी के द्वारा फसल गिरदावरी की जाती थी, लेकिन अब किसान स्वयं अपनी गिरदावरी कर सकेगा। उसके खेत में कौन सी फसल है उसकी जानकारी किसान स्वयं भर सकेगा। इस वीडियो में यह कार्य किस तरह से करना है इसी के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है, तो वीडियो को पूरा देखें और अपने किसान भाइयों को शेयर करें। किसान और राजस्व विभाग से संबंधित नई-नई जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यहाँ पर ऐसी जानकारी आती रहती है। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाना है। प्ले स्टोर पर जाने के बाद आपने यहाँ पर डालना है MP Kisan app. MP Kisan app. जैसे ही आप MP Kisan App को डालेंगे तो इस प्रकार का MP Kisan App दिखाई देगा। इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। इसका लोगो ये इस तरीके से किसान साफा बाँध के है, ये इसका लोगो है। इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। जैसे ही ऐप डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ पर ओपन आ जाएगा। यहाँ से आपने ऐप को ओपन कर लेना है। जो भी कंडीशन यहाँ पर की गई है उसको आपने अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद ऐप में यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। ऊपर बाएँ सफल, ऊपर बाएँ फसल स्व घोषणा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें दिया हुआ है इस सुविधा का उपयोग करने के लिए कृपया लॉगिन करें। आप ओके कर दें। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी मांगेगा। इसके लिए आपने अपना मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी को तैयार करके रखना है। यहाँ पर दिया मोबाइल नंबर डाल दें और ईमेल आईडी यहाँ पर डाल दें।
और आगे बढ़े पर क्लिक कर दें। तो एक फोर फिगर का यहाँ पर ओटीपी आएगा आपके दिए हुए मोबाइल नंबर पर, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है। आप ऑटोफिल कोड भी कर सकते हैं, तो ऑटोमेटिक जो ओटीपी आएगा वो ऑटोमेटिक फीड हो जाएगा। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर अपना नाम डाल दें। नाम डालने के बाद आपका जो भी ज़िला है वहाँ पर डिटेल्स भरने से पहले आप चाहें तो अपनी सेल्फी या अपना फ़ोटो भी यहाँ पर डाल सकते हैं यदि डालना चाहें। यदि नहीं डालना चाहते तो इस कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप अपना ज़िला चुन लें, जिस भी ज़िले में आपकी ज़मीन है वह ज़िला यहाँ पर चुन लें, तहसील चुन लें, हल्का चुन लें और ग्राम, जिस भी ग्राम में स्थित आपकी भूमि है जिसका आप गिरदावरी करना चाह रहे हैं वह ग्राम यहाँ पर चुन लें और पंजीयन करें पर क्लिक कर दें। जैसे ही पंजीयन करें पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यूजर सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएगा। रजिस्टर होने के बाद दोबारा से आपको होम पेज पर लेके जाएगा। फिर आपने यहाँ पर दोबारा से फसल स्व घोषणा पर क्लिक करना है जब आपने गिरदावरी के लिए फसल को चढ़ाना है। जैसे ही आप फिर से फसल स्व घोषणा पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा। इस प्रकार का पेज यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर सबसे नीचे दाहिने यह एक प्लस का निशान दिखाई देता है, खाता जोड़ें। अपना खाता जोड़ने के लिए यहाँ पर क्लिक करें। जैसे ही यहाँ पर आता है आपने इस पर क्लिक करेंगे तो फिर से यहाँ पर डिटेल मांगेगा कि किस तहसील से ज़िला ऑलरेडी यहाँ पर पहले से आ जाएगा। आप तहसील चुनने के लिए बोलेगा, आप फिर से यहाँ पर तहसील चुन लें, हल्का, जिस भी हल्के में संबंधित आपकी भूमि हल्का चुन लें, ग्राम और खसरा। जैसे ही खसरा पर क्लिक करेंगे तो आपके खसरा क्रमांक और उनके आगे नाम दिए हुए रहते हैं। आप अपना खसरा क्रमांक हो तो खसरा क्रमांक के आधार पर या तो नाम के आधार पर अपनी ज़मीन को यहाँ पर सिलेक्ट कर लें। यहाँ पर हम खसरा चुन लेते हैं। खसरा क्रमांक चुनने के बाद यहाँ पर जमा करें पर क्लिक कर दें।
तो इस प्रकार से यहाँ पर खसरा जुड़ के आ जाता है। यहाँ पर नाम, खसरा नंबर और यहाँ पर सारी डिटेल आ जाती है। जैसे ही आप एक खसरा नंबर सेलेक्ट करेंगे तो उसके अंतर्गत जितने भी खाते जुड़े हुए हैं वह सारे खाते खतौनी के आधार पर एक साथ जुड़ जाते हैं। यहाँ पर सिर्फ एक ही खाता संख्या है इसलिए एक आ रहा है। यदि आपके कई सारे सर्वे नंबर हैं तो वो सारे सर्वे नंबर एक साथ ही यहाँ पर दिखाई दे जाते हैं। अब आपने क्या करना है, और भी खाता जोड़ना है तो फिर से प्लस के निशान पर क्लिक करेंगे और डिटेल्स को डालेंगे तो और भी खातों को जोड़ सकते हैं। अभी मैं इसको ही फीड करके बताता हूँ। इस प्रकार से जैसे ही आप यहाँ पर फीड करेंगे तो फसल की सूची, नाम, खसरा संख्या, क्षेत्रफल, वर्तमान लोकेशन, खसरा लोकेशन, खसरे की अनुमानित आप कितनी दूरी पर हैं और मोबाइल नंबर, ये डिटेल्स यहाँ पर आ जाती हैं। आप खसरा लोकेशन पर क्लिक करके देख सकते हैं कि आपकी खसरा कौन से खेत में है। यदि आपको नहीं पता है कि मेरा सर्वे नंबर जो है वो किस जगह पर है, जैसे कि अधिकतर किसानों को रहता है कि मेरा खेत का सर्वे नंबर पता नहीं होता है, तो आप यहाँ से खेत की लोकेशन को भी देख सकते हैं। वह लोकेशन देखने के लिए आप जैसे ही इस पर क्लिक तो ये आपको आपके खेत पर लेके जाएगा। यहाँ से आप जूम करके लोकेशन को देख सकते हैं कि किस जगह पर आपका खेत है। यहाँ पर पूरा ऑप्शन में ये यहाँ पर ये आ जाता है। इस प्रकार से आप अपने खेत की लोकेशन को भी समझ सकते हैं कि ये ये जो गूगल मैप ने दिया है, ये इस जगह लोकेशन इसकी है। आप यहाँ से सैटेलाइट ये लोकेशन को भी चेंज कर सकते हैं। सैटेलाइट पे आप सारा ग्राउंड फील्ड की जगह को देख पाएंगे।
सैटेलाइट ऑप्शन ही सही रहता है, इसमें पूरी की पूरी लोकेशन आपको दिख जाती है। जैसे ही आप जूम इन जूम इन करेंगे तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिखने लगती हैं। जूम आउट करेंगे तो आप एक्चुअल लोकेशन पर पहुँच जाएँगे। इस पर लोकेशन पर क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा क्या आप खसरे की लोकेशन दी गई लोकेशन से भिन्न है। आपने अपनी लोकेशन को चेक कर लिया है, खसरे की लोकेशन को चेक कर लिया है कि आपकी सही लोकेशन है कि नहीं है। यदि वो खसरा संख्या आपकी सही लोकेशन पर आता है तो यहाँ पर दिया हुआ है क्या आप खसरे की लोकेशन दी गई लोकेशन से भिन्न है जो आपका खेत है, और ये जो लोकेशन इसमें दिखा रहा है यदि वो भिन्न है तो इस पर हाँ पर क्लिक करेंगे, यदि सही है तो नहीं पर क्लिक करेंगे। जैसे यदि आप हाँ पर क्लिक करेंगे तो क्या विसंगति है, उसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं विसंगति का प्रकार में। दो ऑप्शन है, खसरे की लोकेशन दी गई लोकेशन से भिन्न है या अन्य। तो यहाँ पर लोकेशन सेम है, सही है, तो मैं यहाँ पर नहीं पर क्लिक करके जमा कर देता हूँ। आपका अनुरोध सफलतापूर्वक सुरक्षित किया गया है। यदि ये करना है तो आप करिए, नहीं तो आप डायरेक्ट। अब खरीफ की फसल ज़्यादातर यहाँ पर खरीफ की फसल की अभी चल रहा है, खरीफ की फसल के टाइम पर ही यह योजना लागू की गई है। तो मौसमी फसलें, मौसमी फसलें पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए नीचे दिया हुआ है खसरे से दूरी इतने मीटर है। तो आपको क्या करना है, ये भरने से पहले आपको खेत पर जाना होगा। जिस भी खेत की यहाँ पर जानकारी भर रहे हैं उस खेत पर पहुंचकर ही आप इसकी आगे की डिटेल को भर पाएंगे। तो हम खेत पर चलते हैं, उसी जगह खेत पर चलकर आपको भर के बताते हैं। अब हम खेत पर आ गए हैं। तो ये देखिए, जब आप खेत पर पहुंच जाएंगे तो ये यहाँ पर ये जो रेड का निशान रहता है यह ग्रीन का निशान हो जाएगा और खेत पर पहुंचते ही यह जीरो मीटर। जब तक ये ग्रीन का निशान नहीं होगा तब तक आप फसल को दर्ज नहीं कर पाएंगे। तो आपने इस पर ग्रीन के निशान होने तक अपने खेत पर पहुंचना है, उसके नज़दीक तक जाना है। जैसे यह ग्रीन हो जाएगा तो आप यहाँ पर फसल को भर पाएंगे। तो हम यहाँ पर ग्रीन हो गया है। अब फसल को मौसमी फसलें जैसे कि धान भर रहे हैं तो ये मौसमी फसलों में मिलेगी। यहाँ पर आप फसल का नाम चुने पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप या तो हिंदी में टाइप करके भर दें या फिर यहाँ से फसल के नाम पर क्लिक करेंगे तो सारी फसलें यहाँ पर आ जाएंगी। इसको स्क्रॉल करके जो भी आपकी फसल बोई गई है वो फसल यहाँ से सिलेक्ट कर लें। बहुत सारी फसलें हैं, नहीं तो आप यहाँ पर डायरेक्ट टाइप करके भी देख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर धान भर रहा हूँ तो यहाँ पर धान डालेंगे, धान आ जाएगा, उसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दूसरी जगह फसल की विधि, फसल की विधि में जैसे कि रोपा, बोया, छिड़का, तीन प्रकार की फसल विधि होती हैं। तो धान को रोपा जाता है तो यहाँ पर मैं रोपा को सिलेक्ट कर लेता हूँ। छिड़का में जैसे कि तिली को छिड़क के बोया जाता है और बोया यदि है तो उसको बोया पर सिलेक्ट करना है। तो धान को रोपा जाता है तो मैं यहाँ पर रोपा सिलेक्ट कर लेता हूँ। फसल किस प्रकार की फसल है, किस्म क्या है, देसी है, प्रमाणित है, हाइब्रिड है, तो प्रमाणित है तो यहाँ प्रमाणित कर लेता हूँ। सिंचाई के साधन में असिंचित और सिंचित, जो फसल असिंचित होती है उसको असिंचित सेलेक्ट करना है। धान सिंचित होती है तो मैं यहाँ पर सिंचित को क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर सिंचाई के सारे साधन ओपन हो जाएंगे। अन्य जल स्रोत, किस प्रकार की सिंचाई आप अपने खेत में करते हैं वो जो भी हो वहाँ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर नलकूप है तो नलकूप को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। किस प्रकार की सिंचाई होती है, बहाव के द्वारा, छिड़काव के द्वारा, टपक के द्वारा, तो यहाँ पर जो भी विधि आप चुनते हैं, धान बहाव के आधार पर होती है तो बहाव से सिंचाई होती है तो यहाँ पर बहाव को सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखने वाली बात है कि बुआई का क्षेत्रफल यहाँ पर सोलह सोलह आरे का है। यदि आप एक ही खेत में दो प्रकार की फसलें करें हैं या कम ज़्यादा फसल कर रखे हैं ज़्यादा रकबे में, तो यहाँ पर आपने जैसे कि यहाँ पर धान सोलह विषय का टोटल रकबा है, धान को कम में बोया है, यदि पाँच विषय में बोया है तो यहाँ पर पाँच विषय डाल देंगे। और दोबारा से जो भी फसल की है तो इसी प्रकार से दोबारा से दूसरी फसल में ग्यारह विषय की डिटेल्स और भर देंगे। यहाँ पर पूरे में रकबे में धान बोई गई है तो मैं यहाँ पर पूरे में सोलह के सोलह भर देता हूँ। यदि कम रकबे में है तो उतना रकबा यहाँ पर डालेंगे और दोबारा से फिर से दूसरी फसल को भी यहाँ पर डाल देंगे। जोड़े पर क्लिक करेंगे। इसके पहले आपने फ़ोटो खींचना है, उसी लोकेशन से आपने फसल की फ़ोटो लेना है। यहाँ से इस कैमरे के निशान पर जैसे ही आप क्लिकेंगे क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा।
तो आपने यहाँ पर अपने फसल की, खेत की फसल की फ़ोटो यहाँ पर क्लिक कर देना है। फ़ोटो को यहाँ पर निकाल लेना है और उसको सिलेक्ट कर लेना है। अब इसके बाद यहाँ पर जोड़ें, जोड़े पर क्लिक करना है। जोड़े पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भरी हुई डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी और ये रेड निशान का हो जाएगा। अब इसको अपलोड करना है आपने, तो अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो फसल सुधार हेतु आवेदन सफलतापूर्वक ले लिया गया है, ठीक है पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर ये देखिए ये ग्रीन हो गया है, यानी कि आपकी फसल की गिरदावरी यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। इसी प्रकार से आपने सारे खसरे नंबर को प्लस के निशान पर क्लिक करके जो भी हैं वहाँ पर करते जाना है। यह कार्य किसानों के माध्यम से किया जाना है। अभी इसमें एक और परीक्षण चल रहा है कि आपकी भूमि अभी आपको खेत पर ही जाके फ़ोटो खींचना होता है, तब आके फसल चढ़ाई जाती है। अभी इस पर काम चल रहा है। जैसे ही कुछ दिनों में ये ऑप्शन आता है कि सैटेलाइट के माध्यम से आपको फसल दिखाई दी जाएगी, आपको खेत पर जाने की आवश्यकता नहीं है। आप जैसे ही सैटेलाइट आपको बताएगी कि आपके खेत में मूंगफली है, धान है, उड़द है, जो भी है, यदि आप सैटेलाइट से सहमत होते हैं तो यस करेंगे तो आप अपने घर बैठे ही फसल की गिरदावरी को कर सकते हैं, फसल को चढ़ा सकते हैं। यदि आप सैटेलाइट की इमेज से सहमत नहीं होते हैं तो आपको खेत पर जाके दोबारा से इसी प्रकार के जैसे अभी बताया फ़ोटो खींच के लोकेशन को डाल के यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो जैसे ही सैटेलाइट की इमेज वाला ऑप्शन आता है, इसके बारे में एक वीडियो मैं अलग से बना के पोस्ट कर दूंगा, तो आप उसको देख लीजिएगा। उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दें और वीडियो ल-, अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने साथियों को शेयर करें। यदि किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें, जवाब आपको देने की पूरी कोशिश की जाएगी। Thank you for watching, have a nice day.